हेलो दोस्तो एटो जैट चैनल में आप सबी लोगों का बहुत भूत थार्थिक सुभागत है तो दोस्तो चलिए सबसे पहले आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और मेरे इस वीडियो को लाइक और कुमेंट सेर जुरूर करना ना बोले और साथ में इस बैल आइक और को भी जुरूर दबा लें ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप मेरे ही देखें तो आज मैं आपको एक ख़पर पताने जा रहा हूँ राजिस्थान में जालोर में गिरा है 2.78 किलो वजन का उलम्पिक पिंड जालोर के संचोर कपसे में में सुक्रवार सुबह लोगों के अफरा तफरी का महोल दिखाई दिया दरसल यहां 2.78 किलो गराम वजनिया उलम्पिक पिंड आकर गिरा है जिसको देखने वालों की भीड उमर पड़ी संचोर थान नहीं अधिकारी अरविंद कुमार ने बताया कि सुबह 7 बजे सुचने मिली कि गायतरी कॉलिज के पास आसमान से तेज आवाज में एक साथ एक जमकदार पत्थर गिरा जहां पहुंचकर देखा कि काली रंग के एक धातू जैसा टुकड़ा जमीन में करीब 4.5 फुट गहरा दसा हुआ था उस समय टुकड़ा काफी गरम था वहीं वहां मौझूद लोगों का कहना है कि उन्होंने आसमान से तेज चमक के साथ एक टुकड़े को नीचे गिरते देखा नीचे गिरते ही जोरदार धमाका हुआ उस उलंका पिंड को ठंडे होने के बाद पुलिस ने उसे कांच के एक जार में रख दिया पुलिस का कहना है कि ये विसेशिग्यों को दिखाये जाएगा तो इसमें विज्ञानिक क्या कहते हैं कि आकास में कभी-कभी एक और से दूसरी और अत्यांग वेग सित्ता जाते हुए अथवा पृत्वी पर गिरते हुए जो पिंड दिखाये देते हैं उन्हें अलुका पिंड सधान बोलचाल में तूटते हुए तारे कहा जाता है तो हलाकि यह दरने वारे कोई बात नहीं है क्योंकि यह अक्सर प्राक्रतिक नियम है यह घटनाए होती रहती है तो आप मेरी इस वीडियो को लाइक जुरूर कर देना को यह वीडियो कैसे लगी और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना थेंक्यू